दोस्तों अगर आपके भी Redmi 7 mobile में या किसी भी मोबाइल में फ्री फायर गेम लैग करता है और आप भी अपने फ़ोन में फ्री फायर गेम या कोई भी मल्टीप्लेयर गेम्स को नहीं खेल पाते हो तो आपको मैं इस वीडियो में विद प्रूफ एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसको अप्लाई करने के बाद I can guarantee कि आपके फ़ोन में फ्री फायर गेम लैग नहीं करेगा और आपके फ़ोन में फ्री फायर गेम बहुत स्मूथ चलेगा। लेकिन दोस्तों आपको उससे पहले ये समझना होगा कि आपका फ़ोन गेम्स खेलने पर लैग क्यों होता है या हैंग क्यों होता है। दोस्तों बहुत सारे रीजंस होते हैं जिनकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है या गेम्स खेलने पर लैग करता है। तो दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में टॉप थ्री रीजंस बताऊंगा जिनकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है और आपको टॉप थ्री रीजंस के सोल्यूशंस भी बताऊंगा जिनको आपको समझना है और अपने फ़ोन में अप्लाई करना है। और हाँ दोस्तों, वीडियो के एंड में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक विद प्रूफ बताऊंगा जिसको समझ के अप्लाई करने के बाद आपके फ़ोन में फ्री फायर गेम लैग नहीं करेगा और काफ़ी ज़्यादा फास्ट चलेगा। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपको इन टॉप थ्री रीजंस को समझना है और अप्लाई करना है। इसके बाद ही आपको उस ट्रिक को अप्लाई करना है जो मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। दोस्तों नंबर वन जो रीजन होता है जिसकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है वो है आपके फ़ोन की रैम और प्रोसेसर। अगर दोस्तों आपके फ़ोन में रैम कम है, टू जी बी है या थ्री जी बी है और आपके फ़ोन में लो एंड प्रोसेसर है तो इन केसेस में आपके फ़ोन के हैंग होने के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो दोस्तों अब आपको अपने फ़ोन की रैम और प्रोसेसर को इंक्रीज करना पड़ेगा। इसके लिए आपको कोई एप्लीकेशन को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, इससे आपके फ़ोन की रैम बढ़ेगी नहीं। इंक्रीज करने का मतलब यह नहीं है कि अगर आपके फ़ोन में टू जी बी रैम है तो वो बढ़कर फोर जी बी हो जाएगी। आपको पहले ये समझना होगा कि कभी भी हम फोन की रैम को बढ़ा नहीं सकते, हम अपने फोन की रैम को फुल यूज कर सकते हैं। अगर आपके फोन में टू जी बी रैम है तो आप अपने फोन की स्पीड को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए आपको अपने फोन में से स्पेस को फ्री करना पड़ेगा। आपको अपने फोन में से फाइल्स, ऐप्स, वीडियोस, फोटोज और जो भी डेटा आपके काम का नहीं है उसको आपको डिलीट करना पड़ेगा। आपके फोन में जितना ज्यादा फ्री स्पेस होगा और जितना कम आपके फोन में डेटा होगा आपका फोन उतना ही ज्यादा फास्ट चलेगा। जब आपके फोन में डेटा कम होगा और फ्री स्पेस ज्यादा होगा तो आपके फोन की रैम और प्रोसेसर पर लोड नहीं पड़ेगा और आपके फोन की रैम फुल यूज हो पाएगी, जिससे आपका फोन फास्ट चलेगा। तो दोस्तों इसका मतलब यही है कि आपको अपने फोन में से अनयूज्ड डेटा, जो डेटा आपके काम का नहीं है उसको आपको डिलीट कर देना है और अपने फोन में कम से कम डेटा को रखना है। आप अपने फोन में जितना ज्यादा फ्री स्पेस रखेंगे आपका फोन उतना ही ज्यादा फास्ट चलेगा। दोस्तों नेक्स्ट रीजन है जिसकी वजह से आपका फ़ोन हैंग होता है वो है आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ठीक से नहीं करते हो, जिसकी वजह से आपका फ़ोन गेम्स खेलने पर लैग करता है। तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ठीक से करना है। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है और आपको फोर्स जीपीआई वाले ऑप्शन को अनेबल कर देना है। यह ऑप्शन आपको डेवलपर ऑप्शन में देखने को मिलेगा। डेवलपर ऑप्शन को ऑन करने के लिए आपको अबाउट फोन वाले ऑप्शन में जाना है और आपको MIUI वर्जन वाले ऑप्शन पर छह या सात बार क्लिक करना है। आपका डेवलपर ऑप्शन ऑन हो जाएगा। डेवलपर ऑप्शन ऑन होने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन में आना है और आपको इस ऑप्शन को ऑन कर देना है। इसके बाद आपको एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा फोर्स फोर मैक्स, इस ऑप्शन को भी आपको ऑन कर देना है। इससे आपका गेम प्ले काफी स्मूथ हो जाएगा। और आपको एनिमेशंस को भी ऑफ कर देना है। आपको यहाँ पर window animation scale, transition animation scale, duration animation scale, तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको तीनों ऑप्शन को ऑफ कर देना है। इन सेटिंग्स को करने के बाद आपका फोन काफी ज्यादा फास्ट चलेगा और गेमिंग करने पर आपका फोन हैंग नहीं होगा। नेक्स्ट रीजन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने फ़ोन में गेमिंग करते हो और आपका फ़ोन गेम खेलने पर लैग करता है तो आपको अपने फ़ोन में मल्टीटास्किंग नहीं करनी है। मतलब दोस्तों आपको अपने फ़ोन में एक बार में एक से ज़्यादा ऐप्स को यूज नहीं करना है। आप क्या करते हो, आप अपने फ़ोन में एक ऐप को यूज करते हो और फिर उस ऐप को बैकग्राउंड में से क्लोज नहीं करते हो और दूसरे ऐप को यूज करने लग जाते हो। आप ऐसे ही दस या बारह एप्लीकेशंस को यूज कर लेते हो और उन एप्लीकेशंस को बैकग्राउंड में से क्लोज नहीं करते हो। तो दोस्तों आपको सारे रिसेंट ऐप्स को बैकग्राउंड में से क्लोज कर देना है और मल्टीटास्किंग नहीं करनी है। बैकग्राउंड में से सारे एप्लीकेशंस को क्लोज करने के बाद आपको फ्री फायर गेम या कोई भी गेम जो आप खेलते हो उसको खेलना है। इसके बाद आपको प्ले स्टोर में जाना है और सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपको ऑटो अपडेट ऐप्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपको डोंट ऑटो अपडेट्स ऐप पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके फोन में ऑटोमेटिक ऐप्स अपडेट नहीं होंगे और इससे आपके मोबाइल में एक्स्ट्रा प्रोसेसिंग नहीं होगी और आपका फोन हैंग नहीं होगा। अगर दोस्तों इन सारी टिप्स को जो मैंने आपको वीडियो में बताई है अप्लाई करने के बाद भी आपका फ़ोन गेम खेलने पर लैग करता है या हैंग होता है तो आपको जिस ट्रिक के बारे में मैंने आपको वीडियो के शुरू में बताया था उस ट्रिक को अप्लाई करना है। मैं आपको इस वीडियो में विद प्रूफ दिखाऊंगा कि इस ट्रिक को यूज करने के बाद आपका फ़ोन गेम खेलने पर लैग नहीं करेगा और काफी ज्यादा फास्ट चलेगा। वो ट्रिक है हार्ड रीसेट। जी हाँ दोस्तों, आपको अपने फोन को हार्ड रीसेट करना है। इसके लिए आपको सेटिंग में जाना है और अबाउट फोन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको बैकअप एंड रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आपको फैक्ट्री रीसेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों हार्ड रीसेट करने से पहले आप अपने फोन के इंपॉर्टेंट डाटा का बैकअप ले लें, वरना आपका सारा डाटा डिलीट हो जाएगा। अगर आपको जानना है कि फोन का फुल बैकअप लेकर फोन को हार्ड रीसेट कैसे करते हैं तो इस पर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको ऊपर आई बटन और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हो। अब आप जैसे ही डिलीट ऑल डाटा पर क्लिक करेंगे तो आपका फोन हार्ड रीसेट होने लग जाएगा। फोन रीसेट होने के बाद आपका फोन पहले की तरह न्यू कंडीशन में आ जाएगा। अब आप अपने फोन को सेटअप कर लीजिए। सेटअप करने के बाद अब आप अपने फोन में जो भी गेम्स आप खेलते हो उसको आपको डाउनलोड करना है। जैसे आप फ्री फायर गेम को खेलोगे तो आपको फ्री फायर गेम को डाउनलोड करना है और आपको फ्री फायर गेम को डाउनलोड करने के बाद फ्री फायर गेम को ओपन करना है।
ओपन करने के बाद आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है। सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद आपको ग्राफिक्स को स्मूथ पर रखना है और आपको कुछ नहीं करना। अब आपको सिंपली अपने गेम को स्टार्ट करना है। दोस्तों गेम स्टार्ट होने के बाद अब आप बिना लैग किए अपने फोन में फ्री फायर गेम को खेल सकते हो। जैसे कि मैंने आपको वीडियो में कहा था कि मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा कि आप कैसे अपने फोन में इस ट्रिक का यूज करके फ्री फायर गेम को बिना लैग किए खेल सकते हो, आपका गेम बिल्कुल स्मूथ चलेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि मैं अपने फोन में फ्री फायर गेम को बिना लैग किए खेल पा रहा हूं और मेरा गेम बहुत स्मूथ चल रहा है। तो दोस्तों आप भी इस ट्रिक का यूज करके अपने फोन में फ्री फायर गेम को बिना लैग किए खेल सकते हो, आपका गेम बहुत स्मूथ चलेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों ऐसी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन को मिस ना कर पाएं।